नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। झीलें जो होती हैं ना, झीलें, लेक्स, लेक जो होती है वो नदी के बहाव को सुचारू बनाने में सहायक होती हैं। झीलें नदी के बहाव को सुचारू बनाने में सहायक होती हैं। झीलें बाढ़ को रोकती हैं। झीलें अपने आसपास की जलवायु को सामान्य बनाती है और झीलें जो हैं वो जलीय पारितंत्र को संतुलित करती हैं। देखिए, झीलें जलीय पारितंत्र को संतुलित करती हैं तो करेक्ट है ही है। झीलें अपने आसपास की जलवायु को सामान्य बनाती हैं, ये भी सही है। झीलें बाढ़ को रोकती हैं, जैसे नदी अगर तीव्र नदी का जल अगर किसी क्षेत्र की तरफ या फिर गांव की तरफ बढ़ रहा है, यदि वहाँ झील है तो क्या कर लेते हैं, बहुत इतना सारा मतलब टनों में पानी देखा जाए तो उसमें समा जाता है झील में और नीचे वहाँ से ग्राउंड लेवल पर चला जाता है भूमिगत जल के रूप में। तो एक तरह से इस तरह से ये झीलें जो हैं बाढ़ को भी रोक सकती है और झीलें नदी को बहाव को सुचारू बनाने में भी सहायता करती हैं। तो सही है, सारे के सारे कथन सही हैं, तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो डी हो जाएगा। तो देखिए, झीलों के संदर्भ में ऊपर दिए गए सभी के सभी कथन सत्य हैं। झीलें मानव के लिए अत्यधिक लाभदायक होती हैं। एक झील नदी के बहाव को सुचारू बनाने में सहायक होती है। अत्यधिक वर्षा के समय ये बाढ़ को रोकती है तथा सूखे के मौसम में यह पानी के बहाव को संतुलित करने में भी सहायता करती है। झीलों का प्रयोग जल विद्युत उत्पन्न करने के लिए भी किया जाता है। ये आसपास के क्षेत्रों की जलवायु को सामान्य बनाती है, जलीय पारितंत्र को संतुलित रखती है और झीलों की प्राकृतिक सुंदरता पर्यटन को बढ़ाती है तथा हमें मनोरंजन प्रदान करती है। उदाहरण के लिए अगर लें तो बहुत सारी झीलें हैं, जम्मू कश्मीर में हो या फिर उत्तराखंड के नैनीताल की नैनी झील। हजारों पर्यटक हर साल गर्मी के मौसम में वहाँ का आनंद लेने और बोटिंग करने के लिए आते हैं, जिससे उत्तराखंड सरकार को बहुत सारा रेवेन्यू की प्राप्ति होती है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। गंगा कार्य योजना के संबंध में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। गंगा कार्य योजना का पहला चरण उन्नीस सौ पचासी में आरंभ किया गया था। गंगा कार्य योजना के दूसरे चरण को राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना के अंतर्गत शामिल किया गया है। उपरोक्त कथनों में से कौन से कथन सत्य हैं? तो दोनों के दोनों कथन सत्य हैं। तो गंगा कार्य योजना के क्रियाकलापों का पहला चरण उन्नीस सौ पचासी में आरंभ किया गया एवं 31 मार्च 2000 को बंद कर दिया गया। राष्ट्रीय नदी संरक्षण प्राधिकरण की कार्यकारी समिति ने गंगा कार्य योजना के प्रथम चरण की प्रगति की समीक्षा की तथा गंगा कार्य योजना के प्रथम चरण से प्राप्त अनुभवों के आधार पर आवश्यक सुझाव दिए। इस कार्य योजना को देश की प्रमुख प्रदूषित नदियों में राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना के अंतर्गत लागू किया गया है। गंगा कार्य योजना के दूसरे चरण को राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना के अंतर्गत शामिल किया गया है। इसके अंतर्गत लाखों लीटर प्रदूषित जल को रोककर, लाखों लीटर प्रदूषित जल को रोककर उसकी दिशा में परिवर्तन करके परिष्करण करने का लक्ष्य रखा गया है, मतलब उसको शुद्ध करने का लक्ष्य रखा गया है।
तीसरा प्रश्न है, गंगा नदी तंत्र के संबंध में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। कितना सुंदर है यह क्षेत्र, गंगा नदी निकल रही है पहाड़ों से। गंगा नदी हरिद्वार के पास पर्वतीय भाग को छोड़कर मैदानी भाग में प्रवेश कर जाती है। एकदम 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 करेक्ट है। यमुना नदी यमुनोत्री हिमानी से निकलने के बाद गंगा के दाहिने किनारे के समानांतर बहती है। दाहिने किनारे के समानांतर बहती है। करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट। तो गंगा की मुख्य धारा भागीरथी गंगोत्री हिमानी से निकलती है तथा अलकनंदा उत्तराखंड के देवप्रयाग में इससे मिलती है। हरिद्वार के पास जो गंगा है ना, गंगा पर्वतीय भाग को छोड़कर मैदानी भाग में प्रवेश कर जाती है। यमुना नदी हिमालय के यमुनोत्री हिमनद से निकलती है। यह गंगा के दाहिनी किनारे के समानांतर बहती है तथा इलाहाबाद में गंगा से मिल जाती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है कहाँ यमुना जो है गंगा में कहाँ मिलेगी? इलाहाबाद में मिलेगी, वर्तमान नाम प्रयागराज में मिलेगी। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, स्टेट PCS में सीधे सीधे पूछ लेते हैं। अगला प्रश्न है, गंगा की सहायक नदियों में से किन नदियों का उद्गम नेपाल हिमालय से है? तो इसका जो कोड है फोर जी किलोमीटर में से जो तीन नदियाँ वो नेपाल से निकलती हैं। फोर जी मतलब चार बार जी जो है ना वो, तो घाघरा है, गंडक है, कोसी है, ये नेपाल हिमालय से निकलती हैं। लेकिन जो रामगंगा है ना वो उत्तराखंड हिमालय से निकलती है, मतलब कुमाऊं रीजन से निकलती है, उत्तराखंड में भारत से निकलती है। तो दूसरा तो होगा नहीं, तो जहाँ जहाँ दूसरा उसको एलिमिनेट कर दो। एलिमिनेट करने का मतलब काट छाट देना, हटा देना, निगलेक्ट कर देना। तो इसका आंसर हो जाएगा वन थ्री फोर। तो गंगा की प्रमुख सहायक नदियाँ जो नेपाल हिमालय से निकलती हैं वो हैं घाघरा, गंडक तथा कोसी। घाघरा नदी माप चाचुंगो हिमनद से निकलती है। शारदा नदी जिसको काली या काली गंगा के नाम से भी जाना जाता है, इससे मैदान में मिलती है और अंततः छपरा में यह गंगा नदी में विलीन हो जाती है। गंडक नदी दो धाराओं, गंडक नदी जो है दो धाराओं गंडक और त्रिशूल गंगा के मिलने से बनती है, जो गंडक है। यह नेपाल हिमालय में धौलागिरी व माउंट एवरेस्ट के बीच से निकलती है और मध्य नेपाल को अपवाहित करती है। यह नदी पटना के निकट सोनपुर में गंगा नदी में मिल जाती है। कोसी एक पूर्ववर्ती नदी है जिसका स्रोत माउंट एवरेस्ट के उत्तर में है, जहां से इसकी मुख्य धारा अरुण निकलती है। रामगंगा जो है वह उत्तराखंड के हिमालय पर्वत श्रृंखलाओं की कुमाऊं मंडल से निकलती है, मतलब कुमाऊं रीजन उत्तराखंड से निकलती है रामगंगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्नलिखित में से कौन सी झीलें मीठे पानी की झील है? तो डल झील मीठे पानी की झील है, जम्मू कश्मीर में है। बुलर भी मीठे पानी की झील है, जम्मू कश्मीर में है। भीमताल उत्तराखंड में मीठे पानी की झील है। लोकटक मणिपुर में मीठे पानी की झील है और बड़ा पानी भी एक झील है जो मीठे पानी की झील है। सारे के सारे कथन सत्य हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी।
तो भारत में मीठे पानी की अधिकांश झीलें हिमालय क्षेत्र में हैं। ये मुख्यतः हिमानी द्वारा बनी हैं, मतलब ग्लेशियर से निकलती हैं, ग्लेशियर के द्वारा निर्मित हुई हैं। दूसरे शब्दों में ये झीलें तब बनी जब हिमानियों ने कोई गहरी द्रोणी बनाई जो बाद में हिम पिघलने से भर गई तथा किसी क्षेत्र में शिलाओं अथवा मिट्टी से हिमानी मार्ग बंध गए। इसके विपरीत जम्मू और कश्मीर की जो वुलर झील है भूगर्भिक क्रियाओं से बनी है। वुलर झील भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की प्राकृतिक झील है। डल झील, कोमा भीमताल, नैनीताल, लोकटक, बड़ा पानी कुछ महत्वपूर्ण मीठे पानी की झीलें हैं भारत में। समय मिले तो ज़रूर भ्रमण करके आइएगा, इसका तो ज़रूर कर लेना। अगला प्रश्न है, महानदी की अपवाह द्रोणी का संबंध किन राज्यों से है? महानदी की अपवाह द्रोणी का संबंध किन राज्यों से है? मतलब महानदी किन किन राज्यों में अपना पानी जो है वो विसर्जित कर देती है या लाभ दिलवाती है। तो छत्तीसगढ़ में है, उड़ीसा में है, महाराष्ट्र में है, पश्चिम बंगाल तक नहीं पहुंचती है क्योंकि उड़ीसा तक रहती है और यहाँ जो महाराष्ट्र फैला ना उतना तो इस कोने से इतना ले लेती है। तो दूसरा, तीसरा, चौथा हो जाएगा, इसका आंसर सी हो जाएगा। यहाँ पर पश्चिम बंगाल नहीं है तो एलिमिनेट एक हो जाएगा और डी हो जाएगा। तो महानदी जो है वो कोयल व शंख नदियों से मिलकर छत्तीसगढ़ के रायपुर जिले में सिहाबा के निकट निकलती है और उड़ीसा में बहती हुई अपना जल बंगाल की खाड़ी में विसर्जित कर देती है। इस नदी का अपवाह द्रोणी मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में, महाराष्ट्र में और उड़ीसा राज्य में विस्तृत है। ये पश्चिम बंगाल में नहीं है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, निम्नलिखित में से कौन सी कृष्णा नदी की सहायक नदियां हैं? तो कृष्णा नदी की सहायक नदियां भीमा भी है, माल प्रभा, घाट प्रभा, तुंगभद्रा, मंजीरा, ये सभी कृष्णा की सहायक नदियां हैं। तो पहला, दूसरा, तीसरा हो जाएगा। लक्ष्मण तीर्थ नहीं है यहाँ पर। लक्ष्मण तीर्थ जो है वो कावेरी की नदी है, वो तो लक्ष्मण तीर्थ कावेरी की सहायक नदी है, तो ये तो होगा नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा पहला, दूसरा और तीसरा। तो देखिए कृष्णा नदी की सहायक नदियां हैं तुंगभद्रा है, कोयना है, मालप्रभा, घाटप्रभा, भीमा, मूसी और डॉन आदि हैं। लक्ष्मण तीर्थ कावेरी की सहायक नदी है और कृष्णा नदी द्रोणी का विस्तार महाराष्ट्र में, कर्नाटक, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में है। तो किन किन में हो गया? आंध्र प्रदेश में, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में तो है ही है कृष्णा, और कर्नाटक में है और महाराष्ट्र में है। अगला प्रश्न है, देखिए एक त्रुटि हल्के से बोलने में हो गई है, मंजीरा कृष्णा की सहायक नदी नहीं है, मंजीरा गोदावरी की सहायक नदी है। तो निम्नलिखित में से कौन सी गोदावरी की सहायक नदियां हैं? तो प्राणहिता गोदावरी की सहायक नदी है और मंजीरा भी गोदावरी की सहायक नदी है और वर्धा भी गोदावरी की सहायक नदी है। ब्राह्मणी गोदावरी की सहायक नदी नहीं है, तो एलिमिनेट कर दो तीसरे को, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता। इसका आंसर हो जाएगा वन टू फोर। तो देखिए गोदावरी भारत की सबसे बड़ी प्रायद्वीपीय भारत की नदी है और यह महाराष्ट्र के नासिक जिले में पश्चिमी घाट के ढालों से निकलती है। इसकी लंबाई लगभग 1500 किलोमीटर है। यह बहकर बंगाल की खाड़ी में गिरती है। कहाँ पर गिरती है? बंगाल की खाड़ी में गिरती है, तो पूर्व वाहिनी नदी हो गई। गोदावरी की अनेक सहायक नदियाँ हैं जो इसमें आकर मिलती हैं, जैसे कुछ याद करनी है, पूर्णा है, वर्धा है, प्राणहिता, मंजीरा, बेनगंगा, पेनगंगा। अलग अलग कर लेना, कावेरी की अलग, गोदावरी की अलग, कृष्णा की अलग, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए हैदराबाद के उत्तर पश्चिम में एक कृत्रिम जलकुंड निजाम सागर गोदावरी की एक सहायक नदी मंजीरा नदी पर बनाया गया है। यहाँ के खूबसूरत उद्यान लोगों को और आकर्षित करते हैं, अपनी और आकर्षित करते हैं। तो ये देखिए ट्रिब्यूटरी कुछ हैं इसकी, जैसे पूर्णा हो गई, मंजीरा हो गई, वेनगंगा, इंद्रावती, सबरी, इंपॉर्टेंट है सबके सब। क्वेश्चन नंबर नाइन है, समाचारों की सुर्खियों में था सीजोफ्रेनिया। सीजोफ्रेनिया के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। सीजोफ्रेनिया कान से संबंधित बीमारी है। वैज्ञानिकों ने हाल ही में इससे संबंधित एक नए जीन N A P R T one की पहचान की है। तो वैज्ञानिकों ने हाल ही में इससे संबंधित एक नए जीन N A P R T की पहचान की है, करेक्ट है। ये मस्तिष्क से संबंधित बीमारी है, कान से संबंधित नहीं है, केवल दूसरा सही हो जाएगा इसमें। तो देखिए सीजोफ्रेनिया एक मानसिक विकार है जो रोगी की सोच, भाषा, धारणा तथा स्वयं की भावना को बहुत अधिक प्रभावित करता है। हाल ही में भारतीय और ऑस्ट्रेलियाई वैज्ञानिकों ने सीजोफ्रेनिया से संबंधित एक नए जीन N A P R T one की पहचान की है। सीजोफ्रेनिया के मरीज वास्तविक दुनिया से कट जाते हैं। इस बीमारी से ग्रसित दो मरीजों के लक्षण हर बार एक जैसे नहीं होते। ऐसे में इस बीमारी का पता लगाना बहुत कठिन हो जाता है। आज के न्यूज़ में था, इंपॉर्टेंट है। दसवां प्रश्न, अंतिम प्रश्न, केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन central drug standard control organisation के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण स्वास्थ्य सेवा महानिदेशालय के अंतर्गत स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय का राष्ट्रीय नियामक प्राधिकरण है। केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन जो है वो स्वास्थ्य सेवा महानिदेशालय के अंतर्गत स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय का राष्ट्रीय नियामक प्राधिकरण है। करेक्ट। इसका मुख्यालय बेंगलोर में है। देखिए गलत है, सब कुछ बेंगलोर में थोड़ी होगा, सिलिकॉन वैली है बेंगलोर में, तो गलत है ये। नई दिल्ली में है इसका, न्यू दिल्ली में है इसका मुख्यालय, तो केवल पहला सही है, दूसरा गलत है। तो केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन स्वास्थ्य सेवा महानिदेशालय के अंतर्गत स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय का राष्ट्रीय मानक प्राधिकरण है। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। देश भर में इसके छः जोनल कार्यालय और चार सब जोनल कार्यालय, तेरह पोर्ट ऑफिस और सात हैं प्रयोगशालाएँ। इसका प्रमुख उद्देश्य दवाओं, सौंदर्य प्रसाधन और चिकित्सा के उपकरणों की सुरक्षा, उनकी प्रभावकारिता और गुणवत्ता बढ़ाकर सार्वजनिक स्वास्थ्य को सुरक्षा सुरक्षा तय करना, उनकी सुरक्षा तय करना है। तो काफ़ी अच्छा है ये, काफ़ी अच्छी बात है ये। तो देखिए न्यू दिल्ली में इसका मुख्यालय है, जिसकी शॉर्ट फॉर्म है C D S C O, headquarter F D A, Bhavan New Delhi, Central Drug Standard Control Organisation. तो 10 के 10 इंपॉर्टेंट प्रश्न है, स्टैटिक के साथ है करंट अफेयर्स का संयोग।